Welcome Amar sir YouTube channel पर आप सबों का स्वागत है। Caselet Data Interpretation किसी भी मेन एग्जाम के लिए बहुत मायने रखता है। आज मैं SBI clerk mains का एक memory based शानदार caselet di करने जा रहा हूँ। इंग्लिश हिंदी दोनों में है, बहुत मज़ा आएगा और आपके प्रिपरेशन को गति मिलेगी। Caselet Data Interpretation में मैक्रो व्यू से देखना होता है और जब समझ में आ जाता है कि इसका मैप क्या है तो फिर माइक्रो होते हैं, घुसते हैं। ये मैक्रो एंड माइक्रो का जो अप्रोच है यूनिक है। चलिए चलते हैं। SBI clerk main के लिए एक 30 डेज का डेडिकेटेड लाइव बैच मैं शुरू करने जा रहा हूं 18 जनवरी 2024 से। जो स्टूडेंट्स मेन एग्जाम देने जा रहे हैं, मैं चाहता हूं मेरी निगरानी में, मेरे निर्देशन में वो ये मेन एग्जाम दें। यूट्यूब पर मेरे क्लासेस वैसे ही रहेंगे और जो उनको फॉलो करेंगे उनका रिजल्ट जरूर होगा। और एक बात, इसके ऊपर 50% ऑफ चल रहा है। जितने भी वीडियोज हैं उनका PDF Telegram channel Amar sir competitive exam और Telegram group Amar sir bank exam preparation पर दिया जा रहा है। वहाँ से डाउनलोड कीजिए और प्रैक्टिस कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन की। सबसे पहले पढ़ना होता है, इंग्लिश हिंदी दोनों में है। इंस्ट्रक्शन पहले देखिए, ठीक है, एक बार देख लीजिए। जिनको दिक्कत हो रही हो वो इसका स्क्रीनशॉट ले लें, रोक लें और समझने का प्रयास करें। मैंने मैक्रो व्यू की बात की है, तो एक बार पहले देखिए कि क्या है मैक्रो व्यू। तो सबसे पहली बात है कि इंस्ट्रक्शन इस तरह से दिए हुए हैं कि इसका मैक्रो व्यू बनाने में आपको सुविधा होती है। Data given below shows the number of units of electricity consumed by fans, lights and other appliances in three different houses. मिल गया। Study the data carefully and answer the following questions. Macro view नजर आया ना? यूनिट का जो कंजम्पशन है वो 3 कैटेगरी में है, fans, lights and other appliances, और 3 हाउसेस हैं। तो समझ गए, 3 हाउसेस हैं, एक टोटल भी लेंगे और 3 कैटेगरीज है तो उसका भी टोटल भी लेंगे, एक नाम होगा, यानी कुल मिला के 5 बाई 5 का ये एक टेबल बनेगा। ठीक है, अब इस इंफॉर्मेशन को हम लोग आगे बढ़ते हैं और कुछ इस तरह का मैप बनता है, ठीक है। अच्छे से सजा के हम लोग लिखेंगे, बात करेंगे। आई देखिए, देखिए सबसे पहले house A, total number of units consumed in house A is 250 units. इसका मतलब हाउस ए में यहां पर 250 यूनिट्स हुए, out of which 120 units are consumed by other appliances. 120 units यहां हुए, ठीक है, clear. Units consumed by fans is 30 less than units consumed by lights. अब देखिए भाई, मैं ये नहीं चाहता हूं कि आप इसको लेस करके लिखें 130 x plus y is equal to 130, y minus x equal to 30 और सॉल्व करें, ये जमाना गया। ऐसे ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स क्वालिफाई नहीं होते। 130 है ना, दोनों का सम है ना, इसको 30 कम मिलता है ना, तो 30 हटा दीजिए ना, बाकी बचा 100, उसमें तो कम नहीं मिलेगा ना, 50 मिलेगा ना, और ये 50 plus 30 80। This is the right approach to solve y plus x and y minus x, ये नहीं चलेगा। तो हाउस ए का तो सब कुछ हो गया। चलिए इसके बाद है house B. Units consumed by lights in house A, A and B are the same. इसका मतलब ये भी 80 हुआ। चलिए ऐसा करते हैं सेकंड में, या जो दिया हुआ है उसको पहले हम लोग यही इसी कलर से रहने देते हैं, 80, दोनों सेम है, ठीक है। Units consumed by fans in house B are 60% more than that of fans in house A. 60% ज्यादा है, तो 60% का मतलब कितना, 30 ज्यादा है, यानी 80 है। जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। ये भी दिया हुआ था कि इससे इसमें 30 लेस है, ठीक है ना, ये इंस्ट्रक्शन भी लिख ही देते हैं, ये दिया हुआ था। उसके बाद देखिए हो गया, हाउस ए के बारे में बात खत्म। हाउस ए के बारे में इतना ही था और हाउस बी के बारे में भी इतना ही दिया है। इसके बाद house C, house C total units consumed by lights in all three houses is 120। देखिए इज 200, मतलब लाइट्स का टोटल 200 है। देखिए टोटल 200 है, ये दिया है। तो आपने इसको निकाला कि ठीक है ये 160 है तो ये 40 हुआ, ये हमने निकाला। जल्दी बताइए, And units consumed by fans and lights are the same in house C. Fans और लाइट्स सेम है, तो इसका मतलब कि इसको रहने देते हैं, ठीक है, ये दोनों इक्वल है, 40 40। Units consumed by other appliances, देखिए मतलब सी में is 125% more than that, that by fans in this house. इससे अगर 125%, 100% मतलब 40, 25% मतलब 10, यानी 50 ज्यादा है, यानी कि ये कितना हुआ 90। ये भी ध्यान रहे, यहां पर क्या कहा जा रहा है, यहां से ये प्लस 125% यानी कि 50 ज्यादा है। क्लियर क्लियर क्लियर। इसके बाद लास्ट कि total units consumed by other appliances in all three houses is 320 units. ये 320 यूनिट्स है। मैंने कलर इस तरह से यूज किया कि जो दिया हुआ है डायरेक्टली उसको मैंने ब्लू से लिखा, जो निकालना होगा उसके बाद उसको मैंने रेड से लिखा। ठीक है, अब चीजें कैसे जाती हैं देखिए, ये 210 है ना, ये 320 है तो 110 हुआ, जल्दी बोलिए 110 होगा कि नहीं? ठीक है, ये 110 अगर हुआ देखिए, और इधर 170, इधर 160 और 110 270, इधर 80 एंड 90 170, 520 170 690, और चेक कर लीजिए इधर से भी कि सही है कि नहीं। देखिए ये 520, यस, 6 नहीं, जल्दी बताइए समझ में आया? अब इस इंफॉर्मेशन को लेकर के हम लोग आगे बढ़ेंगे। ठीक है, चलें, ये आ गया 200 था ना, ठीक है। तो पहला सवाल आपके सामने है, number of units consumed by lights in house B. देखिए lights in house B, lights in house B क्या है? 80। Is what percent more than the units consumed by lights in house C?
in house C. ये तो आप जानते हैं। देखिए लाइट्स जो है हाउस सी में कितना है, 40, ठीक है। तो ये कितना परसेंट ज्यादा है, कितना परसेंट ज्यादा है, कितना परसेंट ज्यादा है, डिफरेंस कितने का है, 40। 40 माने 100%, क्योंकि 40 माने 100% हमने माना, तो कितना ज्यादा है। क्लियर क्लियर क्लियर। इसके बाद question number 2, average number of units consumed by other appliances in house B C D. देखिए देखिए देखिए, इसमें ए बी सी है, B C D is 110 units. Find the units consumed by other appliances in house D. आसान क्वेश्चन सभी बनाएँगे, लेकिन स्मार्ट अप्रोच क्या है जानते हैं? यूजुअल मेथड से भी बताऊँगा, जैसे आप बनाएँगे वो भी बताऊँगा, लेकिन स्मार्ट अप्रोच क्या है बताऊँ, मैं पहले लिख देता हूँ, ठीक है, तो आपको मजा आएगा। देखिए लिख देता हूँ, बी सी डी और एवरेज। देखिए बहुत मजा आएगा, बी सी डी है ना, अदर एप्लियंसेस, बहुत मजा आएगा। जस्ट वैल्यू लिखता हूँ, देखिए 110, 90 वॉट की एवरेज इसका हो 110, ठीक है। एवरेज 110 है का मतलब सभी 110 है, तो डेविएशन कितना है, डेविएशन कितना है, डेविएशन कितना है, डेविएशन 0 है 110 से, ये माइनस ट्वेंटी है तो ये प्लस ट्वेंटी होगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये 110 प्लस 20 यानी कि 130 होगा आंसर। जल्दी बताइए, आप जानते हैं ना इसको लिखने की कोई ज़रूरत नहीं, आपको पता है ना कि एक 110 है। अगर सबको 110 होना है, 110 से 20 लेस है तो 20 मोर होगा, 130 आंसर। लेकिन मुझे न्यू स्टूडेंट्स को भी समझाना है, इसलिए मैंने लिख करके दिखाया, समझाया। दिस इज फर्स्ट मेथड, ठीक है।
सेकंड मेथड से भी लिख देता हूं। सेकंड मेथड से आप बोलेंगे कि डी में क्या होगा, बोलेंगे three into hundred and ten minus hundred and ten plus ninety. Not bad, एक हंड्रेड टेन हटा हटा दीजिए ना जी। अच्छा छोड़िए, ऐसे बनाने वाला स्टूडेंट के पर ध्यान ही नहीं जाएगा कि हंड्रेड टेन को हटाना है। कोई बात नहीं, डेटा इतना खराब भी नहीं है, इसीलिए ठीक है, चलेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री आई, find total number of units consumed in house A and C together. तो बहुत आसान, A and C, A plus C बताना है। Total number of units, A का है 250 और सी का है 170 is equal to 420 units. ठीक है। Question number 4, find the difference between units consumed by other appliances in house B and C. देखिए अदर अप्लायंसेस में, में हाउस बी एंड सी का डिफरेंस बताना है। 110 एंड 90, देखिए इसका डिफरेंस बताना है, दैट मीन्स 20 यूनिट्स। जल्दी बताइए, इसमें भी यूनिट लिख देता हूं, यूनिट्स, ठीक है, ठीक है। इसके बाद question number 5, total units consumed by fans and lights together in house C. देखिए हाउस सी में फैंस एंड लाइट्स ये कितने हैं? हाउस सी में फैंस एंड लाइट्स कितने हैं? 40 plus 40 is equal to 80, ठीक है। Is what percent less than total units consumed by lights and other appliances? देखिए टुगेदर इन हाउस ए, ए में बात हो रही है लाइट्स एंड अदर अप्लायंसेस, तो देखिए ए में लाइट्स एंड अदर अप्लायंसेस कितने हैं? 200, मतलब 80 प्लस 120 यानी कि 200। पूछता है इसमें कि कितना ज़्यादा या कम है, कितना कम है, तो ये कितना कम है 120, ये डिफरेंस है। हम इसका भी परसेंटेज निकाल के बात कर सकते हैं कि दिस इज 40%, तो दिस इज व्हाट, तो 60% आंसर। ऐसे लिखेंगे, बताइए कितने का डिफरेंस है, ये पूछा था। बोलिए इस सेशन में मजा आया कि नहीं? ओके, मेंस एग्जाम के, के लिए SBI clerk mains के लिए भी, और इस साल जो प्रिपरेशन शुरू कर रहे हैं उनके लिए भी मैं टू सेपरेट वे में सीरीज कंटिन्यू करूंगा। हर स्टूडेंट को मेरे यूट्यूब चैनल पर सब कुछ मिलेगा। ऐप पर पेड बैचेज होते हैं, स्टूडेंट डिमांड करते हैं, वहाँ भी इंटरेक्शन होता है, वो भी एक तरीका है, वो कोर्सेस भी चलते रहते हैं। उसी के लिए SBI clerk main के लिए ये बैच शुरू हो रहा है 18 जनवरी 2024 से, ठीक है। लेकिन जितने भी स्टूडेंट्स हैं यूट्यूब पर जो मुझे फॉलो कर रहे हैं, उन्हें रियल में किसी कोर्स की ज़रूरत नहीं है। वो शुरू कर रहा हूँ, ठीक है, डिमांड था स्टूडेंट का, वो अलग बात है, लेकिन पीडीएफ भी मैं टेलीग्राम चैनल पर दे रहा हूँ, आप आराम से पास कर सकते हैं, डोंट वरी। ओके, मैं हर कदम पर आपके साथ हूँ। बाय।